अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंती सब्सक्राइब कीजे और साथ में आल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे दोस्तों टोईटा अपनी मोस्ट पॉपलर हैजबेक यारीज को लाँच करने वाली है इंडिया में और जहां तक इसके एक्सपेक्टेट लाँच डेट की बात करें तो एंड आप 2020 और अरली 2021 में लाँच कर सकती है इंडिया में और इसकी एक्सपेक्टेट प्राइसिंग रहने वाली है दोस्तों 6.50 लाँच टू 8.50 लाँच एक्स शोरूम दिली जहां तक कॉंपटीटर्स की बात करें तो इसका सीधा सीधा मुकाबला होने वाली है इसी सेग्मेंट में पहले से एक्जिस्ट टाटा अल्ट्रोस मारुती सुजू की बलेनो और अपकमिंग हुंड़ाई आई 20 से जहां तक डिजाइन डाइनमिस की बात करें तो इसके फ्रंट प्रोफाइल में आपको मिलने वाले हैं बहुत ही सांदार LED डे टाइम रणिंग लाइट और ट्रिपल प्रोजिक्टर हैड लैम और प्रोजिक्टर फॉग लैम टोईटा यारिस हैजपेक के टॉप इन बेरेंट में मिलने वाले हैं ट्योल टोन का आप्शन वहीं हम साइट प्रोफाइल की बात करें तो यहां पे आपको मिलने वाले हैं बहुत ही सांदार 16 इंच के अलॉई वील और वहीं हम बात करते हैं इसके लोर वेरेंट की तो हाइट 1509 mm वील बेस 2510 mm ग्राउंड क्लेरंस 170 mm प्रेने वाला है रियर प्रोफाइल के अगरम बात करें तो आपको इसमें मिलने वाले हैं बहुत ही सांदार इंटेगरेटेड स्पोईलर साख्फिन एंटिना और बहुत ही सांदार सी सेवड एलेडी टेल लैम जो की सीस्तांदार पियानो ब्लेक फिनिश में रियर बंपर और दोनों तरह और रिफेलेक्र देग्र और घट लिए रिवर्स पाकिंग सेंसर और इसके A-Piller, B-Piller,I-Polf,C to blackout किया गया है जो कि इसके एकुस्टीर हैं अक्रशेशेशिन को काफी हद तक एरंस कर देते हैं चले दोस्तों बात करते हैं टोईटा यारिस में मिलने वाले इंजन की तो इसमें आपको मिलने वाले है PS6 compliant 1.5 liter 4-cylinder पैट्रोल इंजन जो की 80 BSP की पावर जनरेट करता है और इसमें आपको मिलने वाले है 5-speed manual transmission और इसके लावा आपको इसमें मिलने वाले है PS6 compliant 1.5 liter 4-cylinder पैट्रोल इंजन जो की 106 BSP की पावर 6000 आर्पियम पे और 140 एनम का पीक टॉक जनरेट करता है 4200 आर्पियम और इसके साथ ही इसमें दिया गया है लीथियम आइन बैटरी जो की माइल हाइब्रिड टेकनोलोजी से लैस होगी दोस्तों और इसमें transmission की बात करें तो 6 screen manual and CVT gearbox का option दिया जा सकता है जहां तक interior की बात करें तो Toyota Yaris hatchback में मिलने वाले हैं काफी premium interior जहां तक steering wheel की बात करें तो आपको मिलने वाले हैं 3 spoke, tiltable, telescopic, leather wrapped, steering wheel जिसके left side audio mounted control and right side cruise control की सुविधा मिलने वाले हैं dashboard layout की बात करें तो काफी premium रहने वाला है और इसमें आपको black finish dashboard किया गया है जहां तक apposity की बात करें तो leather apposity और height accessible headrests प्रोबाइट किया गया है काफी comfortable suits यहां पे प्रोइट किया गया है Twitter Yaris hatchback में practicality की बात करें तो center console में मिलने वाले काभी सारे storage और वहीं हम बात करते हैं इसके impotentment system की तो यहां पे आपको provide किया गया है 7 inch का floating touch screen impotentment system जो की support करने वाला है दोस्तों apple carplay android auto bluetooth currency navigation radio FM aux and USB को काफी premium रहने वाला है दोस्तों इसका interior layout और जहां तक इसके lower variant की बात करें तो front seat में आपको integrated headrest मिलने वाले है rear seat में आपको मिलने वाले है height accessible headrest कापी सांदार space रहने वाला है legroom headroom की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला टोईटा यारिस hatchback को तैयर किया गया है TNGA यानि टोईटा new global architecture plate farm पे और जहां तक इसके safety features की बात करें तो दोस्तों इसे global NCAP crash test में 5 star की rating मिली है और इसके लावाइस में मिलने वाले हैं दोस्तों dual airbag ABS with EVD with brake assist reverse parking sensors reverse parking camera seat belt reminder driver side and co-passenger side isopic child seat anchorage height adjustable driver seat belt engine immobilizer keyless entry and push start stop button speed alert system anti-theft device front impact beam side impact beam जैसे premium safety features मिलने वाले हैं ये थी दोस्तों latest update टोईटा की upcoming hatchback टोईटा यारिस के बारे में information आपको कैसे लगी नीचे comment section में जरू बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों चैनल को subscribe के बगार बिलकुल मत चाहिएगा क्योंकि मैं अपने चैनल पर ये रोजा नहीं हूँ आटो मुबाइस से जुड़ी news, reviews, test rights, walk arounds, comparison, accessories आप से साजा करता रहता हूँ तो जले दोस्तों आज की ने बस इतना ही मिलते एक नए वीडियो पे तब दट के लिए तेंक यू, दन्यबाद, जाहिए